So welcome back. This is Dhiren Kumar Mahanta, assistant professor in Commerce, with you to guide you, to stimulate you, to encourage you to build up your career. Career is my responsibility as usual. So let's switch. आप बिल्कुल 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 जो देख करके आए हो, जो उम्मीदें लेकर के आए हो, बिल्कुल सही देखे हो। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। बिल्कुल आपके पास पीजी का डिग्री है, आप बनने वाले हो degree lecturer. Understand the points. आपके MPhil नहीं चाहिए, बीएड नहीं चाहिए, नेट नहीं चाहिए, PhD नहीं चाहिए, सब कुछ भी नहीं चाहिए, फिर भी हम बन जाएंगे Lecturer, वो भी डिग्री का Lecturer, इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले बच्चों का Lecturer नहीं। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। यही बात है, हम कह रहे हैं भाई तो थोड़ी ना गलत कहेंगे, टीचर हैं। <laughs> जोकिंग। तो देखते हैं पूरा का पूरा इंस्ट्रक्शन एंड प्रोसेस, वो भी गवर्नमेंट Advertisement के साथ सैलरी कैसे कैसे मिलने वाला है और सब कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड ऑल आपको क्या क्या फुलफिल करने वाला है वो सब कुछ। तो बिल्कुल हम बात करने वाले हैं, आप एक DEGREE Lecturer बन जाओगे, वो भी without without underline red mark. Understand the points. तो आपको नेट क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, PhD क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, बीएड भी नहीं चाहिए। बीएड तो जनरली क्या होता है कि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टूडेंट को जब पढ़ाते हो तब बीएड का डिग्री चाहिए होता। जब आपको पीजीटी कहलाओगे, post graduate teacher, understand the point, post graduate train teacher जब कहलाओगे तब बीएड चाहिए होता। तो ये तो ऑप्शन छोड़ दो, MPhil डिग्री का भी नहीं चाहिए। That means कि सीधा सीधा पीजी डिग्री आपके पास है तो PG degree is the minimum eligibility criteria, understand the point. उससे पीछे छोटा क्वालिफिकेशन तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है, अंडरस्टैंड द पॉइंट। तो पीजी डिग्री में पढ़ाओगे तो टेंथ के बाद अगर पढ़ाना है तो आपके पास एक मास्टर डिग्री होना चाहिए, अंडरस्टैंड the point. Master of science हो, Commerce हो, आर्ट्स हो, जो भी हो, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट चलिए अब ये देखते हैं तो क्या है न, ये जो नोटिफिकेशन आता है, ये जो रिक्रूटमेंट निकलता है वो स्टेट सिलेक्शन बोर्ड का निकलता है। That means कि SSB, SSB जो कि डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंडर में आता है। तो हम यहाँ पे बात करें गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा की, डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंडर में आता है। और यहाँ पे आपको जो पोस्टिंग मिलने वाला है, अंडरस्टैंड the पोस्टिंग मिलने वाला है वो है सीधा लिखा हुआ देखो, for the post of lecturers. That means कि you are the lecturers, not even the junior lecturers, you will be lecturers, that means the degree lecturers. Understand the point. You will be teaching in the degree colleges, so that is the moment of your proud. But in the non-government colleges, aided colleges, that is the only thing. Understand the points? तो आपको aided colleges में पोस्टिंग मिलेगा, यही बात है। That means your post is the government, your post is the government, hashtag government. आपको नौकरी सैलरी रेगुलर मिलेगा, your job is the regular, understand the points. You will be appointed as per the government rules and guidelines, सब कुछ। लेकिन सिर्फ आपको जो पोस्ट मिलेगा वो government autonomous colleges and universities में नहीं मिल करके आपको एडेड कॉलेज में मिलेगा, बस यही इतना डिफरेंसेस है। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। अदरवाइज आपको बाकी सब कुछ सेम ही है, ठीक है ना। आगे डिस्कशन करते हैं, चलिए। This was the past advertisement, this was the recent advertisement for your reference, but this will be continued further. Understand. अभी देखो रिसेंट कितना निकला था, 833 पोस्ट निकला था। चाहे आप आर्ट्स साइंस Commerce कुछ भी स्टूडेंट हो, 833 पोस्ट निकला था। उसमें से आपका डेफिनेट आपकी सब्जेक्ट का पोस्ट हो गई। ऑनलाइन एप्लीकेशन देना पड़ता है, वो अलग बात है। स्केल ऑफ पे देखते हैं तो relevant things will be discuss. Scale of pay देखते हैं नौ हजार तीन सौ चौंतीस हजार आठ सौ। सर क्या इसका मतलब नौ हजार तीन सौ से चौंतीस हजार आठ सौ मिलेगा? नहीं, नहीं, this is the scale system. Scale system आप बाद में समझोगे। तो अभी देखेंगे मैट्रिक्स टेन, मैट्रिक्स टेन कॉलम सेवेंथ पे मैट्रिक्स में क्या चीज है आपकी सैलरी, that means सैलरी के भी एक बार डिस्कस हो जाए। तो यहाँ पे हम आपको गवर्नमेंट नोटिस दिखा करके बात करेंगे, दिखा दे रहे बाद में गवर्नमेंट नोटिस बात करें तो वो कह रहे थे कि टेंथ नंबर कॉलम जहां पे होना चाहिए कि फोर्टी सिक्स हंड्रेड जीपी में। तो देखिए कितना स्टार्ट हो रहा है आपका नंबर वन, एक ही साल में आपका हो जाने वाला है ये forty three, forty four thousand nine hundred. That means कि about forty five thousand is your gross salary, forty five thousand is your gross salary. That means कि you will get around fifty thousand, understand, more than the fifty thousand. और ये नोटिफिकेशन किसका था देखा जाते हैं, देखिए government of Odisha finance department, understand the points. तो this is the genuine thing that government of Odisha finance department के आप नोटिफिकेशन दिखाएं कि अबव फिफ्टी थाउजेंड आपको मिलने वाला है। सो नॉट लाइक दैट कि this is a minor thing, understand. अब देखते हैं कि वैकेंसी पोजीशन कैसा क्या निकला था। वैकेंसी पोजीशन आप देखिए सारे के सारे ऑलमोस्ट सारे के सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर निकला हुआ है। बहुत सारे आर्ट सब्जेक्ट भी है यहाँ पे, देखो कि फिजिक्स केमिस्ट्री सब कुछ है, कॉमर्स है। तो as per the availability and as per the subject strength and the importances, understand the points. जैसे कि हम यहाँ पे बात करते हैं कॉमर्स के लिए 41 निकला, that is a good number, understand the point, that is a good number of vacancy. तो यहाँ पे अगर नहीं आ सकते तो आप देखिए Lecturer की पोस्ट है, लाखों की आबादी में नहीं निकलेगा, अंडरस्टैंड द पॉइंट। तो कोई कॉमन सब्जेक्ट है इंग्लिश, तो 101, 101 पेपर निकला था, समझ में एक पोस्ट निकला था क्योंकि this is a common subject. और केमिस्ट्री इसमें प्रैक्टिकल वगैरह होता है, साइंस सब्जेक्ट में थोड़ा वैकेंसी के ऊपर ज्यादा सब्जेक्ट ज्यादा पोस्ट निकल जाते हैं, ठीक है ना। आगे नेक्स्ट देखो ऑलमोस्ट और भी अदर सब्जेक्ट के ऊपर कितना कुछ वैकेंसी था देख लो, understand. This is a reference for your future use, समझ में आई बात। तो आपकी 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 भविष्य यहीं पे चुका हुआ है, इसमें से एक पोस्ट आपकी है, अंडरस्टैंड, इसमें से पोस्ट एक आपकी है, वो भी अब जूनियर Lecturer नहीं बनने वाला है, वो भी डिग्री Lecturer बनने वाला है, सिर्फ एक फर्क होने वाला है, वो गवर्नमेंट कॉलेजेस में आप Lecturer नहीं बनते हो, वो बनते हो आप कहाँ पे ना एडेड कॉलेजेस में आप Lecturer बनते हो, aided college, this is the only difference, nothing else. समझ में आई बात? कोई बात नहीं ना, गाँव नहीं है जिंदगी में उतना पीजी ही पढ़े हो ना, आप बीएड किए हो ना, MPhil किए हो ना, नेट किए हो ना, PhD किए हो, फिर भी आपको नौकरी मिल रहा है, वो भी डिग्री कॉलेजेस में, prestigious job, government regular job, फिर भी अगर सोचते हो नहीं यार बहुत ही कम मिल रहा है, आपको कद्दू आलू कुछ नहीं मिलने वाला है। चलिए आगे देखो, तो अगर एज लिमिट्स की बात किया जाए तो बिल्कुल 21 साल से शुरू, भाई 21 साल तो अब शादी का भी उम्र 21 साल हो गया स्ट्रिक्टली, अंडरस्टैंड तो लड़का हो या लड़की हो, 21 साल मिनिमम एलिजिबिलिटी होना चाहिए और 42 इयर्स मैक्सिमम होना चाहिए। हमें लगता है कोई बूढ़ा हमारा वीडियो देख रहा है अभी, अंडरस्टैंड द पॉइंट। तो 42 साल के ऊपर आप होना नहीं होना चाहिए आपकी एज। नेक्स्ट ईयर वो भी 5 साल आपको रिलैक्सेशन दिया जा रहा है भाई, S T S C, S C B C सबको ही रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। और अगर आप तो वुमेन, वुमेन कैंडिडेट हो, एक सर्विसमैन कैंडिडेट हुई, या फिर यहाँ पे आपकी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो, तो 10 साल रिलैक्सेशन दिए जा रहे हैं। हमको बताओ 10 साल रिलैक्सेशन में कौन नौकरी करता है भाई? 42 प्लस 10 52 रिटायरमेंट का तो एज हो ही गया, आप, आप क्या कौन नौकरी करता है भाई? नेक्स्ट देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यही तो मेन मुद्दा था आज में। तो कैंडिडेट के पास होना चाहिए सिर्फ मास्टर डिग्री, कैंडिडेट के पास होना चाहिए सिर्फ मास्टर डिग्री, दैट मींस कि एमएससी, एमए, एमकॉम, वो भी कंसर्न सब्जेक्ट में। दैट मींस कि आप केमिस्ट्री में Lecturer बनना चाहते हो तो केमिस्ट्री, तो यहाँ पे अगर Commerce Lecturer बनना चाहते हो तो आपको डिग्री चाहिए एमकॉम की, अंडरस्टैंड फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी, एर गैर आए बाय यूनिवर्सिटी से आने से नहीं होगा। 55% मार्क सिर्फ आपको न्यूनतम मार्क चाहिए, उससे ज्यादा मार्क नहीं चाहिए। 50% फाइव मार्क, क्या आप बात कर रहे हो भाई? आजकल के ऑटोनॉमस कॉलेज सिस्टम में तो 80% मुफ्त में मिल जाते हैं, 55% का हमको दया कर रहा है भाई। और वो भी कह रहा है with a grade a second class in the bachelor's degree. भाई वो कह रहा है कि बैचलर डिग्री में बीकॉम बीएससी बीए में आपको सेकंड क्लास लाना है, सेकंड क्लास। यहाँ पे तो 70% मुफ्त में दिए जा रहे हैं।
कतार में बुला बुला करके दे रहे हैं प्रिंसिपल, सत्तर प्रतिशत ले जाओ, अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। और सेकंड डिवीजन की क्या ही बात कर रहे हो, अगर वो भी अगर एससी और एसटी कैंडिडेट्स हो, मतलब कितना रिलैक्सेशन देगा रे बाबा, तब कब बनेगा रे तू Lecturer, अंडरस्टैंड द पॉइंट। तो एससी और एसटी की कैंडिडेट्स अगर हो तो वहां पे मास्टर डिग्री में आपको सिर्फ फिफ्टी परसेंट मार्क चाहिए और बैचलर डिग्री में सेकंड क्लास चाहिए। दैट मीन्स कि मास्टर डिग्री में भी सेकंड क्लास चाहिए, बैचलर डिग्री में भी सेकंड क्लास चाहिए। एक तो बात यह है कि आपका फर्स्ट क्लास कैरियर है ही, अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। तो this is the minimum eligibility criteria, but in reality आपका फर्स्ट क्लास कैरियर होगा तो आप प्रेफरेंस में लिए जाओगे, अंडरस्टैंड। लेकिन अब है नहीं फर्स्ट क्लास, इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं ग्राब कर सकते हो, बिल्कुल आप भी ग्राब कर सकते हो, ठीक है ना। तो प्रोसीजर ऑफ सिलेक्शन में यहाँ पे देखो, सबसे पहले देख क्या होता है, कैरियर असेसमेंट की बात किया जा रहा है ना। तो तीन पार्ट्स यहाँ पे आने वाले हैं, देखिए तीन पार्ट्स, वन टू थ्री। तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है देखिए आप यहाँ पे, career assessment, understand, career assessment पच्चीस मार्क और रिटर्न जो है वन सिक्सटी फाइव मार्क, ये दोनों मिलकर के कितना हुआ एक सौ नब्बे मार्क। दैट मीन्स कि कैरियर के हिसाब से आपको पच्चीस मार्क, वो तो कुछ कर नहीं सकते हो। फिर उसके बाद वन सिक्सटी फाइव रिटर्न एग्जाम देना होगा, उसके बाद बताएंगे कैसा क्या करना है। वन नाइन्टी फाइव वहां पे चला गया। वाइवा वोस सिर्फ टेन मार्क्स, तो ऐसे ये मिल करके हो जाते हैं टू हंड्रेड मार्क्स। इसका मतलब है कि वाइवा वोस का वेटेज सिर्फ टेन मार्क्स है भाई, दो सौ मार्क। यहाँ देखो ten out of two hundred into hundred कितना हुआ, पांच परसेंट, सिर्फ पांच प्रतिशत ही वेटेज है वाइवा वोस की। इसका मतलब इंटरव्यू तक आप पहुंच गए, मतलब चांद लग गया भाई, मौजे मौज। दैट मीन्स कि क्योंकि ये बहुत इंटेलेक्चुअल बेस्ड यहाँ पे नहीं किया गया उसको। OPSC में क्या होता है कि इंटरव्यू को वेटेज थोड़ा ज्यादा होता है, लेकिन SSB में होता है आपको इंटेलेक्चुअल स्ट्रेस ज्यादा नहीं दिए जा रहे हैं, फिर भी आप टीचर बन सकते हो, फिर भी आप Lecturer बन सकते हो। अगर सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू में दस ही मार्क तो आपको लाना है, दस मार्क से जितना भी मिलेगा, यहाँ पे पांच मार्क भी मिलता है इंटरव्यू में, फिर भी तो आपकी पढ़ाई के बेस्ट आप रिटन एग्जाम अच्छे किए हो कैरियर में, कैरियर असेसमेंट कैसे मिलेगा बता रहे हैं, तो आपको बिल्कुल मिल जाने वाला है। तो थोड़ा सा यहाँ पे प्रेफरेंसेस दिए जा रहे हैं PhD and MPhil NET qualification वाला को। अब हम बताएं, देखिए you will grab this position, you will be the degree lecturer without NET PhD BEd MPhil, but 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 अगर आपके पास है PhD है तो आपको 25% एक्स्ट्रा मार्क दिए जा रहे हैं और MPhil है तो 10 मार्क एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं। अंडरस्टैंड, 25 मार्क एंड 10 मार्क एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं। तो इसका मतलब है आपका मानो सिर्फ MPhil है तो 10 मार्क मिलेगा, PhD नहीं है तो 10 मिलेगा। मानो आपकी PhD है तो आपको 25 मिलेगा, ऐसा नहीं कि 25 प्लस 10 35 मिलेगा। The highest is the maximum is the 25। That means कि आपके पास PhD है तो MPhil NET और नहीं देखा जाएगा, आपको 25 मार्क मैक्सिमम मिलेगा। और आपके पास PhD नहीं है तो MPhil NET है तो सिर्फ 10 मार्क मिलने वाला है। समझ में आई बात? तो ऐसा होता है देखिए तीन पार्ट्स में, कैरियर, रिटर्न एंड वाइवा वोस, ये बात हुआ था। And this will be continued up to several years, understand, up to next two three advertisement तो यही आने वाला है और खबर बिल्कुल पक्की है ही। अब यहाँ पे अगर इतना पोस्ट निकला हुआ था तो आगे भी 80 से 100 पोस्ट बिल्कुल निकलने वाले हैं हर एक साल को। Keep ready yourself, keep ready yourself for the syllabus. अब देखिए जो रिटन एग्जामिनेशन होगा आपका सिलेबस ऑलरेडी दिया हुआ है, अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। तो आप SSB की वेबसाइट में जाकर के आप देख सकते हो, हम आपको एक बार वेबसाइट दिखा देते हैं। ये देखिए W W dot S S B Odisha dot N I C dot in, यहाँ पे जाकर के आप देख सकते हैं। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको एग्जाम होने हैं 165 मार्क्स की, objective type obviously multiple choice ही क्वेश्चन आएंगे, अंडरस्टैंड द पॉइंट्स, एंड 3 घंटे की आपको टाइम अलाउंसेस यहाँ पे दिया जाता है। और इंटरव्यू में कितना जन को बुलाया जाएगा ना, जितना वैकेंसी होगा इंटू 3, दैट मीन्स कि वैकेंसी इंटू 3 कैंडिडेट्स को कॉल किया जाएगा, तो आपकी चांसेस बहुत ज्यादा है इंटरव्यू तक पहुंच जाने में। समझ में आई बात, कोई समस्या नहीं है। तो वहां पे स्क्रीनिंग नहीं हो सकते हो तो आपकी दिक्कत है। कैरियर में सिर्फ PhD MPhil की बात हो रही है, तो टेंथ ट्वेल्थ ये सब बैचलर डिग्री इसके तो बात ही नहीं हो रही, दैट मीन्स कि इसका वेटेज नहीं है। तो आपकी अगर उतना एवरेज मार्क भी है टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में, तब भी आप यहाँ से निकल सकते हो, समझ में कोई बात नहीं है। तो कैरियर असेसमेंट को यहाँ पे एम्फेसिस नहीं दिया गया है, सिर्फ नेट PhD के ऊपर थोड़ा सा प्रेफरेंसेस है। आपकी नहीं है तो फिर भी आप सिलेक्शन हो गए, अगर आपकी रिटर्न बहुत एग्जाम बहुत अच्छा होगा। और स्टैटिस्टिक भी कहता भी यही है, जो PhD कर रखा है उनका रेटिंग थोड़ा खराब ही होता है। क्यों? PhD करने में 5 साल गवा दिए तो उनका तो पढ़ाई खत्म हो चुका है, दिमाग से निकल चुका है। आप फ्रेश कैंडिडेट हो, अंडरस्टैंड द आप फ्रेश कैंडिडेट हो, आप निकालोगे एग्जामिनेशन, आप निकालोगे एंट्रेंस। थोड़ा मेरा बात को सोचो, वो करंट सिलेबस उसके ऊपर डिपेंड होते हैं। आप जो करंट बीकॉम पास हुए, करंट जो एमकॉम पास हुए हो या फिर बीएससी में पास हो, उसी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। तो आपके पास होने की ज्यादा चांसेस है, आप मायूस ना हो कि आपके पास डिग्री नहीं है वगैरह आप पास नहीं हुए, not like that. Understand the points. Place of examination, application fee, procedure of application कौन डिस्कस करता है यार, अंडरस्टैंड, ये हमारा मुद्दे नहीं है। अदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इंडिया की सिटीजन तो हो गई भाई, अमेरिका में कौन देखता है भाई मेरा class. Next is one qualification you need that speak read and write Odia. भाई ओडिया तो କହିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ବୁଝିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଶୁଣିବାକୁ ପଡ଼ିବ। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स, बिकॉज तुम ओडिशा रे ରହୁଛ। So you have to speak, read and write the Odia, understand the points, because the local language will be preferred, as you have to teach the local students that you must need the expertise and the proficiency in the local language. Understand the points. तो अगर झारखंड बिहार होगा तो वो हिंदी आपको चलना है, कन्नड़ होगा तो कन्नड़ चाहिए। ऑल अदर कंडीशंस वैसे है ही, जैसे कि आप दो शादी कर रखे हो तो आपको नौकरी नहीं मिलेगा, फलाना ढीमका, अंडरस्टैंड किया हो क्या? नहीं ना, चलिए। और अगर कह रहा है कि नेट PhD या फिर कास्ट वगैरह आपकी है तो उसका सर्टिफिकेट बिल्कुल रखना है। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव यही था कि you can be the next lecturer, you can be the degree lecturer, even if you don't have the B.Ed qualification, MPhil qualification and PhD qualification, still then you can be the degree lecturer. Understand? Not even the school lecturer, not even the not even the 11th 12th lecturers, but you must have to do a good result in the written examination. And आपकी अगर MPhil और नेट थोड़ा सा हो चुका है तो फिर तो चांद लग गया, आपकी 10 मार्क वैसे भी मिल जाएगा। Understand the point, this is the thing. And आप अगर फ्रेशर हो भी तो आपको सबसे ज्यादा एडवांटेज जाता है, क्योंकि बाकी जो इसका गैप हो चुका थोड़ा पड़ा बहुत लंबाई हो सकता है, वो का एक्सपर्टाइज ज्यादा होगा, लेकिन वो करंट स्टडी भूल चुके होंगे। अंडरस्टैंड द पॉइंट्स। लेकिन उनके पास एडवांटेजेस ये है कि उनके पास एडेड क्वालिफिकेशन है तो उनके पास एडेड मार्क्स भी आ रहे हैं। समझ में आई बात? तो दोनों की तरफ से सबका ही विन विन चांसेस है। अंडरस्टैंड, जिसके पास एक्सपीरियंस है वो भी, जिसके पास PhD है वो भी, और जो फ्रेशर स्टूडेंट है उनके पास भी, सबके पास इक्वल अपॉर्चुनिटीज है। तो लग जाओ कम भाई, हर एक साल आने वाला है। Next week in upcoming few months the advertisement again will be published by the SSB. SSB comes under the higher education department of the Odisha.
And you will be the next degree lecturer if you wish to do so. Understand the points? क्या देख रहे हो भाई, काम में लग जाओ। सिर्फ गाइड लेने से कोई मतलब नहीं होता है। गाइड बहुत जगह मिल जाएगा, लाखों वीडियोस आपको मिल जाएंगी गाइड लेने में, गाइड लेने में, लेकिन गाइड आपको रिजल्ट नहीं दिलाता है, आपको रिजल्ट दिलाता है आपकी मेहनत। धन्यवाद, जय हिंद।